नमस्कार सातियों, आप सब देख रहे हैं बालोत्रा चत्रियों का मोर्शा से लाइव दर्शियर लुणी नदी में जल इस्तर बढ़ने से बालोत्रा जसौल मारक बंद लुणी नदी में इस्तर बढ़ने के कारण बालोत्रा लुणी नदी पर इस्तित ब्योटी पुल की रपट के उपर से पानी बह रहा है इस इस्तती को देखते हुए बालोत्रा पुलिस ने एतियात के तोर पर बालोत्रा जसौल मार्ग को बंद कर दिया है पुलीस ने दोनों और से बेरिकेटिंग कर रास्ता बंद कर दिया है पलोत्रा पुलीस ने आम जनता से अपिल की हैं कि वे नदी के पास से दूर रहे और अपने वानों को पानी में ना उतारे पुलीस ने विशेश अपिल जारी करते हुए का है नुडी नदी में इस्तर बढ़ने से पुल की रपट पर पानी बह रहा है जिसमें मारक पर यात्रा करना खतरनाक हो सकता है करपिया अपनी सुरक्षा के लिए इस मारक का उपियोग न करे और नदी के पास न जाए ये इस्तती तब तक बनी रहेगी जब तक जलिस्तर सामाने नहीं हो जाता इस समय आप देख सकते हैं कि नदी को देखने के लिए भारी संक्या में लोग उमड रहे है परसाशन की अपील हैं कि आप बालोत्रा में जसोल की और से आ रहे हैं तो मेगा हाईवे से होते हुए साकरना ब्रीज से बालोत्रा में आए इस ब्रीज का उप्योग ना करे पानी का जलिस्तर लगातार बढ़ रहा हैं इसलिए नदी से दूरी बनाई रखे नहाने के लिए नदी के पास ना जाए पानी का वेग बहुत ज़्यादा है नदी में पानी बढ़ने से आजपास के किसानों में खुशी की लेहर हैं किसानों ने धोल नगाडों के साथ नदी का स्वागत किया बालोत्रा में भी नदी के आगमन पर लोगों ने धोल नगाडों और पूजा के साथ नदी का स्वागत किया आम जन से भी अपील है कि आप नदी के पास न जाए और बलोत्रा की हर खबर को सबसे पहले जानने के लिए हमारे सेनल एमेम माली को सबस्क्राइब करे और बेल आइकन को क्लिक करे जिससे हमारे वीडियो की मोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके दन्यवाद जे सरी राम जो सबसे हमारे जे सके एमारे जड़िकेशन सबसे जे सुदमी ने जे सके लिए गर जजड़ only